हेलो दोस्तों, मैं हूं Munish Devgan. जैसा कि हमने आपको पहले दिखाया था कि अक्षय कुमार भारत के नागरिक नहीं हैं, वो कनाडा के सिटीजन हैं। आज अक्षय कुमार ने खुद ट्वीट करके ये मान लिया कि हाँ, उनके पास कनाडा का पासपोर्ट है। अक्षय से लगातार पिछले कई दिनों से मीडिया ये सवाल पूछ रहा था कि क्या आपके पास कनाडा का पासपोर्ट है। ये सवाल तब फिर से उठे जब चौथे फेज़ की मुंबई में वोटिंग हुई और आप इस तस्वीर में देख सकते हैं ट्विंकल खन्ना, उनकी बीवी, अकेले वोट डालने पहुंची। एक रिपोर्टर ने जब अक्षय से एक इवेंट के बाद सवाल पूछा तो अक्षय हंसते हुए सवाल को टाल गए, लेकिन सोशल मीडिया पर लगातार अक्षय कुमार को ट्रोल किया जा रहा था कि वो कनाडा के नागरिक हैं, उनके पास कनाडा का पासपोर्ट है। अक्षय ने जिस तरीके से आज सोशल मीडिया पर ट्वीट किया है, उसे बात जाहिर होती है कि अक्षय काफ़ी निराश थे कि नागरिकता को लेकर उनसे बार-बार सवाल किया जाता है। अक्षय ने आज खुद सामने आकर सफाई दी है। अक्षय ने क्या कहा है अपने इस ट्वीट में, वो हम आपको बताते हैं। अक्षय कुमार ने अपने ट्विटर पोस्ट में लिखा, मुझे समझ नहीं आता कि मेरे सिटीजनशिप को लेकर इतना नकारात्मक माहौल क्यों बनाया जा रहा है। मैंने कभी इस बात को नहीं छिपाया और ना ही मना किया है कि मेरे पास कनाडा का पासपोर्ट है। ये भी सच है कि मैं पिछले सात सालों में कनाडा नहीं गया। मैं भारत में ही काम करता हूं और भारत में ही टैक्स देता हूं। अक्षय ने जहां लिखा कि भारत के वो नागरिक हैं, इसका इसको साबित करने के लिए उनको किसी प्रूफ को देने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी तरफ अक्षय की निराशा साफ तौर पर इस ट्वीट में समझी जा सकती है। दोस्तों, आप देख सकते हैं ट्वीट जो हमने आपको पढ़ के भी सुनाया है कि अक्षय कुमार ने आज ट्वीट किया है कि वो कनाडा का पासपोर्ट उनके पास है, लेकिन जिस तरीके से उनकी नागरिकता पर सवाल उठाए जा रहे थे उससे अक्षय कुमार काफ़ी निराश दिखे। आपको बता दें दोस्तों कि अक्षय कुमार बीते कुछ सालों में देशभक्ति से जुड़ी हुई फिल्मों को बनाते आए हैं। अभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी की इंटरव्यू उन्होंने की थी, जिसके बाद लगातार विपक्ष ने उन पर हमला बोला था कि अक्षय कुमार के साथ-साथ मोदी ने भी अच्छी एक्टिंग की है, ऐसा विपक्ष ने कहा था। विपक्ष ने जमकर अक्षय कुमार पर हमला बोला था इस इंटरव्यू के बाद, लेकिन मीडिया भी लगातार उनसे सवाल कर रहा था कि क्या वो भारत के नागरिक हैं या उनके पास कनाडा का पासपोर्ट है। इसके बाद काफ़ी हताश दिखे अक्षय कुमार और आज अक्षय कुमार ने खुद ट्वीट करके ये साफ कर दिया कि उनके पास कनाडा का पासपोर्ट है, लेकिन वो भारत से प्यार करते हैं, भारत में उनका जन्म हुआ है। दोस्तों, Dilli Tak ने आपको पहले ही बता दिया था कि अक्षय कुमार समेत कौन से स्टार भारत के नागरिक नहीं हैं और वो वोट नहीं कर सकते। ऐसे तमाम वीडियोस के लिए आप देखते रहिए Dilli Tak. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिएगा और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।